आज के इस वीडियों आपको बताने वाला हूँ कि आप खुश से इस समकार्ड आप अनलाइन कैसे बना सकते हैं वो भी फिरी में बिना कोई पैसे दिये इस समकार्ड आधार कार्ड की तरह होता है इसमें भी 12 डिजिट का एक उनिक इडेंटिकेशन नमबर मिलता है और इसके साथ आपका बैंक एकाउंट भी लिंक किया जाता है जिससे सरकारी उजनाओ का लाफ आपके बैंक खाते में सीधे पहुँच जाएगा साथ ही 2 लाख रुपे का एक्सेडेंटल एंसरेंस का भी लाफ मिलेगा इसमें एक साल का प्रीमियम सरकार की ओर से दिया जाएगा रिजिटर मजदूर यद किसी दुरगटना का सिकार हो जाते हैं तो उसकी मिर्थ या बेकलंगता की स्थिति में उसको 2 लाख रुपे मिले कोई भी अन और्गनाज़ड वरकर अपना इस सर्म कार्ड बना सकता है इस सर्म कार्ड बनवाने के लिए सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रेप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा वहां पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा यहा भी फिरी में आपको कोई भी पैसा यहां पर नहीं देना पड़ेगा इस सर्म कार्ड बनवाने के लिए सबसे पहले आपके पास आधार नंबर होना चाहिए और आधार कार के साथ लिंक एक एक्टिव मुबाइल नंबर होना चाहिए और आपके पास एक बैंक डिटेल होनी चाहिए निए बैंक अकाउंट होना चाहिए और आपकी उमर जो है वो 16 साल से 69 साल के बीच में होनी चाहिए अगर आपके अधार कार के साथ कोई मुबाल नंबर लिंक नहीं है तब आप CSC सेंटर से अपना इस सेंब कार बनवा सकते हैं यहां गैशा हम कार्थ बनने के लिए simply आपको आधार कार से लिख मुबाइल नंबर डालना है और यहां पर कैपचा सेंब कैपचा डालना जैसे इधर लिखा हुआ यहां नो पर टिक रखना है उसके भाए नीचे आएंगे और sent OTP पर click करेंगे अब एक OTP आएगा इस number पर और वो OTP यहाँ पर डाल के submit पर click कर देंगे अब यहाँ पर आधार number अपना डालना है 12 digit का जो आधार number होता है वो यहाँ पर हमें डाल देना है उसके बाद यहाँ पर I agree to term and condition पर tick करना है और इसे submit करना है मैं यहाँ पर tick करके submit कर देता हूँ आप term and conditions का read कर सकते हैं मैं already read किया हूँ अब यहाँ पर OTP आएगा OTP डाल के validate पर click कर देंगे अब यहाँ पर एक दूसरा page खुल के आएगा यहाँ पर आधार के साथ detail होगी यहाँ पर show कर देगी यहाँ पर नीचे आएगे तो यहाँ पर आपको tick करना है simply I agree करना है और continue to enter other details पर click करना है आप personal information की detail आएगी तो वाया नीचे आना है और नीचे आने बाद आपका mobile number जो पहले आपने डाला था वो यहाँ पर दिख चाएगा कोई emergency mobile number अगर डालना चाहते है तो इसमें डाल देंगे email ID को डालना चाहते है डाल देंगे आपका marital status select करना है आप married है या unmarried है यह यहाँ से select कर लेंगे उसके बाद अपना जो है father name यहाँ डाल देंगे और social category अपना जो है social category select कर लेंगे अगर नहीं पता तो कुछ नश्रेट किजिए नीचे आएएगे यहाँ पर आपको nominee detail डालना है तो nominee detail अगर आप डालना चाहते हैं तो यहाँपे yes करेंगे और nominee यहाँपे yes करते हैं जैसे nominee का नाम और gender relation यह डालना है अगर नहीं डालना चाहते है नो रखेंगे और save and continue पर click कर देगे अब यहाँ पर आता है address सबसे पहले home state अपना select करना है जिसी state में आप रहते हैं वो state यहाँ पर select कर लेना है मैं उत्तर पदर select करता हूँ उसके बाद आपको अपना house number, locality, district, sub district यह सब आपको पूरा address आपको डाल देना है यहाँ पर pin code आपको डाल देना है अपना और यह सारी drill डालने के बाद में address डालने के बाद में निचे आएंगे अब यहाँ पर select करना है कि आप इस location पर कितने दिनों से रह रहे हैं कितने वर्शों से रह रहे हैं उसके बाद migrant worker पर आएंगे और यहाँ पर आप अगर migrant worker है तो yes करेंगे अगर नहीं है तो no करेंगे अगर किसी दूसरे राज़ी में काम करते हैं तो यहाँ yes करेंगे और उसके बाद यहाँ select करेंगे कि किस काम के लिए आप दूसरे राज़ी में हैं तो यहाँ पे अगर आप कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो सबसे उपर वाला टिक रखेंगे अगर आप पढ़े लिखी हैं तो इसमें से आप सिलेट करेंगे जितना आमने पढ़ाई किया उसके बाद अगर आप कोई साइटिफिकट अपलोड करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पे आपकी monthly income जो है वो कितना है यहाँ पे आपको सिलेट कर लेना है अगर आपके पास कोई income certificate है तो upload कर सकते हैं ज़रूरी नहीं है यहाँ पे save and continue पर click करेंगे अब यहाँ पे action and skill का option आता है तो यहाँ पे action आप मनलब काम क्या करते हैं तो काम जो भी करते हैं यहाँ पे आप type करेंगे अगर यहाँ पे जैसे ही आप पहले action टाइप करेंगे तो list आजाएगी आपकी काम की उसमें select कर लेना है आप कौन सा काम करते हैं कुछ इस तरह से अगर list नहीं आती है आपको यहाँ पे जो type करते हैं वो error दिखाता है तो यहाँ पे आप simply i button पर click करेंगे यहाँ पे i button दिया हुआ है अब i button पर click करने के बाद में आपको एक PDF मिलेगा और PDF में सभी का जितने भी काम करने वाले लोग यह समकार बनवा सकते हैं उनके code दिये हुए हैं तो वो code वहाँ से तो भी upload कर सकते हैं जरूरी नहीं है अब नीचे आएंगे skill to be upgraded वाले option में और यहाँ पे आप अगर आपने कोई काम की training ली है कहीं से तो वहाँ पे उपर वाले पर tick करेंगे अगर कोई training नहीं ली है तो नीचे बटिक करेंगे और save and continue पर click कर देंगे आप एक दूसरा पीज खुल के आएगा यहाँ पर bank detail का तो यहाँ पर जब से पहले बताया था bank detail यहाँ पर आपको देना है तो कि जो भी सरकारी योजनों को लाफ मिलेगा वो सीथे bank account में मिलेगा तो यहाँ पर अपना bank account number डालना है उसके बाद दुबारा वही account number confirm कर देना है नीचे उसके बाद account holder का नाम यानि नाम डालना है branch डालना है तो branch कैसे डालना है यहाँ पर IFC code डालकर search करेंगे तो आपका bank का नाम और branch automatic आएगा save and continue पर click कर देना है अब यहाँ पर आपका preview दिखा देगा फूरी detail जो आपने डाली हुई है वो यहाँ पर दिखा देगा आपको check कलेना कि सब्सक्र Eles आप ने दी है वो सही है या नहीं सही है अगर नहीं है सही है तो दुबारा सुधार कर लिजिए तो यहाँ पर tick कीजिए और submit पर click केजिए अब यहाँ पर हम सम्मिट पर क्लिक करते हैं आप एक OTP आएगा और OTP यहाँ पर डाल देना है और वेरिफाई पर क्लिक कर देना है तो OTP यहाँ पर आ चुका है और डाल गेट वेरिफाई करते हैं दुबारा टिक करते हैं सम्मिट करते हैं अब सम्मिट करने के बाद में नी क्वाइल्फ Sellskirt प्री में जो है इस सर्म कार्ड बनवा सकते हैं बना सकते हैं डाउन्लोड अली बना कार्द इसी और इस कार्ड करवा सकते हैं Yapuk cohort सकते हैं। अपना इस सर्म कार्ड उम्मीद करता हूँ वीडियो हमार पसंद आयrd वीडियो पसंद आयAR तो ज्यादा ज्यादा इस वीडियो को सियर कीजिए और लाइक कीजिए चानल को अभी तक सब्सक्राइब कर लिजिए साथ लाखेब कर देजिए आज की इस वीडियो में इतना